हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का science and fun पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो बच्चों, अभी कुछ समय पहले मैंने एक चाय फाई कैफ़े नाम का एक खोला था और उस देखो अब कई बच्चे सोच रहे होंगे ये चाय फाई कैफ़े क्या है। तो देखो, अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा which is the basic accounting terms lecture number one, तो आपको पहले वो जाकर देखना पड़ेगा, तभी आज का लेक्चर आपको समझ में आएगा। क्योंकि हमने वहाँ पर कुछ पाँच सात टर्म्स के बारे में मैंने वहाँ बताया था कि हम एक्चुअल में क्या पढ़ रहे हैं, भाषा एक कर रहे हैं, आपको भी इंग्लिश समझ में आती है, मुझे भी इंग्लिश बोलनी आती है, मैं हिंदी इंग्लिश में बात करूंगा, लेकिन वो आपके पल्ले नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी? कुछ ऐसी टर्म्स हैं जो आपको सीखने की ज़रूरत है अकाउंटिंग करने से पहले। तो वहाँ उस लेक्चर के अंदर हम लोगों ने एक नया धंधा शुरू किया था, एक बिजनेस शुरू किया था, वो था चाय फाई कैफ़े, ठीक है ना। चाय बड़ा फेमस आजकल एक शब्द हो रखा है, तो हमने सोचा कि चलो चाय फाई कैफ़े नाम से एक बिजनेस खोला जाए, एक फेक बिजनेस खोला जाए कि ताकि आप समझ पाओ कि बिजनेस कैसे खोला जाता है और किन किन प्रकार की ट्रांजैक्शन होती है, और वो पूरा साल चलने वाला है। तो वो वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर है। यहाँ पर एक लिंक दे देंगे या आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका एक लिंक मिलेगा, आप पहले उसको देखें, चाहे 1.5x पे जाकर देखें और फिर इस लेक्चर को यहाँ पर आप देखने आए। आज के इस लेक्चर में हम उस कहानी को आगे बढ़ाएंगे। कहानी अब तक क्या थी कि हमने एक चाय फाई कैफ़े खोला था। चाय फाई कैफ़े खोलने के बाद हमने कुछ बेसिक टर्म्स के बारे में पढ़ाई की थी। सबसे पहले हमने पढ़ा था कैपिटल, दूसरा हमने पढ़ा था लाइबिलिटीज और उसके टाइप्स, फिर हमने पढ़ा था एसेट्स और उसके टाइप्स, फिर हमने पढ़ा था गुड्स एंड ड्राइंग। तो हमने तकरीबन तकरीबन पाँच छः शब्द पढ़े थे और आज कहानी को आगे बढ़ाएंगे। टोटल तीन लेक्चर आएंगे basic accounting terms के। अभी हाल ही में मेरे से एक बच्चा पूछ रहा था कि सर अकाउंट्स में सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन सा है, जर्नल है, लेजर है, फाइनल अकाउंट्स है, क्या है? मैंने कहा नहीं बेटा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज इलेवेंथ क्लास में जो बच्चा आया है उसके लिए एक ही है, चाहे वो ट्वेल्थ क्लास का बच्चा भी क्यों ना, वो है basic accounting terms. एक्चुअली ये बेसिक इसलिए क्योंकि हम यहाँ पर तकरीबन तकरीबन 20 से लेकर 25 टर्म्स पढ़ते हैं और उससे हमारी गाड़ी स्टार्ट हो सकती है। आप कोई भी चैप्टर जैसे प्रैक्टिकल अकाउंटिंग इक्वेशन, जो मैं अगला चैप्टर उठाऊंगा, accounting equation, rules of debit and credit, first chapter, second chapter, third chapter, ये सारे चैप्टर आप कर पाते हो अगर हमारी भाषा रूबरू हो जाए। और रोज आप नए शब्द भी सीखोगे। अगर मैं आज अपने ऑफलाइन या पेड बैच के बच्चों को, जैसे हमारा चैप्टर चल रहा है अकाउंटिंग इक्वेशन या rules of debit and credit, तो वहां पर भी वो डेली नए दो चार शब्द सीख के जाते हैं। तो जो शब्द सीखने का जो कार्यक्रम है वो तो पूरे साल चलेगा और अगले साल भी चलेगा। ऐसा नहीं है ट्वेल्थ वाला बच्चा नया शब्द नहीं सीखता, वो भी नया शब्द सीखेगा। क्या फिजिक्स वाला या केमिस्ट्री वाला बच्चा जो है वो नहीं सीखता होगा? वो भी सीखता होगा। तो कहानी यहाँ पर ये है कि ये तो एक जर्नी है, लेकिन उस जर्नी को स्टार्ट करने के लिए भी तो कोई ईंधन लगेगा, तो वो ईंधन है कुछ बेसिक टर्म्स। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आपके तीन लेक्चर्स आएंगे, पहला आ चुका है, जाकर देख लो, दूसरा आज ये रहा और तीसरा अगले हफ्ते या इसी हफ्ते के एंड में आएगा। और ये तीनों आपका एक बेस बन जाएगा, इसको स्ट्रॉन्ग करो और फिर आप कोई भी प्रैक्टिकल चैप्टर शुरू कर सकते हो। तो आज हमारी जो बेसिक टर्म्स में पहला बेसिक टर्म आ रहा है वो आ रहा है बेटा स्टॉक। क्या आ रहा है? स्टॉक। लास्ट टाइम आपने गुड्स पढ़ा था, लास्ट टाइम आपने पढ़ा था गुड्स। गुड्स यानी जिस चीज का व्यापार कर रहे हो। जैसे अगर मैं एक दूध वाला हूं तो दूध या मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स मेरे क्या हो जाएंगे? गुड्स हो जाएंगे। एक आलू प्याज बेचने वाला, आलू प्याज जो हो जाएगा उसका गुड्स हो जाएगा। ठीक है जी। अब जैसे science and fun edtech private limited का जो गुड्स है, actually we are not providing any goods, हम सर्विसेज दे रहे हैं, लेकिन अगर गुड्स देखना चाहो जो हमारे कोर्सेज हैं वो सारे हमारे गुड्स हो जाएंगे। ठीक है ना। तो गुड्स एंड सर्विसेज अलग अलग चीज होती है वैसे, लेकिन उसको कंबाइनली आप एक देख सकते हो। जो फिजिकल प्रोडक्ट होता है उसको आप गुड्स कहते हो। अब स्टॉक क्या है या इन्वेंटरी क्या है? देखो वो कुछ नहीं है, बहुत आसान है। The unsold goods on a particular date या time is known as stock. जो माल बिका नहीं और आपके गोदाम में पड़ा हुआ है, वेयर हाउस में पड़ा हुआ है, चाहे वो रॉ मटेरियल की फॉर्म में हो, चाहे वो रॉ मटेरियल की फॉर्म में हो, चाहे वो वर्क इन प्रोग्रेस की फॉर्म में हो। समझते हो वर्क इन प्रोग्रेस? मान लो मैं फर्नीचर बनाता हूं लकड़ी के, और एक बेड जो है वो लगभग सत्तर प्रतिशत तैयार है और वो भी मेरे गोदाम में पड़ा हुआ है। ठीक है जी। लेबर गई हुई है ईद मनाने या लेबर गई हुई है दिवाली मनाने, और वो पिछले बीस दिन से ऐसे ही पड़ा हुआ है, तो वो वर्क इन प्रोग्रेस है, वो भी मेरा क्या है? स्टॉक है। ठीक है जी। वो भी गुड्स का ही, स्टॉक तो गुड्स का ही होगा। ठीक है ना, स्टॉक तो गुड्स का ही होगा, ये ध्यान रखना। जिस चीज का व्यापार कर रहे हो वो या उससे रिलेटेड चीज। मैं फर्नीचर बना रहा हूं तो फर्नीचर का रॉ मटेरियल क्या होगा? टिम्बर हो जाएगा, सनमाइका हो जाएगी, फेविकॉल हो जाएगा, कील हो जाएगी, ये सारी चीजें बेटा मेरा स्टॉक हो सकता है रॉ मटेरियल का। वर्किंग प्रोग्रेस समझाया अभी। और इसके साथ साथ जो मेरा फिनिश्ड गुड्स है, कह सकते हो जो शोरूम के अंदर मेरा पड़ा हुआ है रेडी टू सेल, वो आज जो नहीं बिका, बिकने के लिए तैयार है, कोई ग्राहक आएगा तभी तो बेचूंगा, तो वो होता है स्टॉक। और इस स्टॉक वर्ड आप लोग रूबरू हो, हम जब ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं या जब हम किसी मॉल में जाते हैं तो हम बोलते हैं भैया सर स्टॉक में नहीं है, out of stock, in stock, ये लिखा आता है हमारे ऐप्स के ऊपर। ठीक है ना। तो गुड्स रिमेनिंग अनसोल्ड और Unused in manufacturing of the product as on a particular date. Highly fluctuable. सुबह मेरे पास मान लो मैं जीन्स का काम करता हूँ, सुबह मेरे पास मान लो पचास जीन्स पड़ी हुई हैं, शाम आते आते तक हो सकता है अस्सी हो जाए और, और, अ, मैंने खरीद ली, और हो सकता है कि अगले दिन वो, अ, साठ रह जाए क्योंकि बीस जीन्स मैंने बेच दी। तो हाईली फ्लक्चुएबल होता है, ठीक है जी। स्टॉक, स्टॉक ऑब्वियसली बात है मेरा एक एसेट होगा, और एसेट कैसा होगा, करंट एसेट होगा, क्योंकि मैं इसको जल्द से जल्द बेचने की कोशिश करूँगा। चलिए जी, अच्छा इसका दूसरा नाम इन्वेंटरी भी होता है, स्टॉक बोला इन्वेंटरी। अब ना कुछ सीरीज ऑफ वर्ड्स आएँगे, थोड़ा ढंग से समझेंगे बच्चों। क्या है बेटा, पहला आता है परचेजेस। देखो परचेजेस सर ये तो अंग्रेजी का शब्द है, परचेज मतलब खरीदना। अब क्या खरीदना, देखो अगर मैं एक टिम्बर मर्चेंट था, मैं एक फर्नीचर बना रहा था, तो मैं अगर टिम्बर खरीद रहा हूं, कील खरीद रहा हूं, फेविकॉल खरीद रहा हूं, या बना बनाया भी मैं प्रोडक्ट, मेरी, मेरी जो शोरूम है वहां पर अस्सी परसेंट माल वही है जो मैं बनाकर बेच रहा हूँ, लेकिन बीस परसेंट मैं चाइना से इंपोर्ट भी कर देता हूँ फर्नीचर जो बना हुआ है ऑलरेडी। मान लो मैं बैम्बू का बना हुआ फर्नीचर नहीं बनाता हूँ, लेकिन मैं खरीद कर आगे अपना कमीशन रखकर बेच देता हूँ। यह सिंपल सी बात है। आप अगर एक बात ध्यान देखो, आप एक चाय फाय कैफे जो हमने खोला था, वहाँ हम चाय बनाकर बेचते हैं, हम कॉफ़ी बनाकर बेचते हैं, वहाँ हम बर्गर बनाकर बेचते हैं, पिज्ज़ा बनाकर बेचते हैं, हॉट डॉग बनाकर बेचते हैं, लेकिन हम पेप्सी बनाकर नहीं बेचते, हम पानी बनाकर नहीं बेचते। तो जो पेप्सी है, पानी है, चिप्स है, वो सब वहाँ पड़े हुए हैं। वो मैं लेज कंपनी से, पेप्सी कंपनी से, मरिंडा, फैंटा, ये सब चीज़ें मैं खरीद कर वहाँ पर रख देता हूँ। हाँ, उनसे बीस रुपए की लेता हूँ, आपको पच्चीस रुपए की बेचता हूँ। समझ रहे हो? तो ये सारा मेरा स्टॉक है ना, ये सारा मेरा स्टॉक है। अब इन सब चीजों को खरीदने को आप क्या बोलोगे, परचेज। लेकिन मेरे चाय फाय कैफे में फर्नीचर भी होगा, मेरे चाय फाय कैफे के अंदर, मान लो मेरे चाय फाय कैफे के अंदर पोचा लगता होगा तो फेनाइल भी आती होगी, मेरे चाय फाय कैफे के अंदर एसी भी चाहिए, मेरे चाय फाय कैफे में बल्ब खराब हो गया मैं बल्ब भी ठीक करूँगा। तो अब कहानी यहाँ पर यह है, ये भी तो मैं खरीद रहा हूँ, ये सब चीजें भी तो मुझे खरीदनी है, लेकिन वो परचेज में नहीं आएँगी। परचेज में सिर्फ एक ही चीज आएगी, वो है गुड्स, या जिस चीज का व्यापार कर रहे हो उससे रिलेटेड सामान। जैसे purchases means purchase of goods और raw material for the resale और मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड्स। या तो बेचने के लिए लेज, फैंटा, चिप्स, पेप्सी ले लिया आपने, ये तो बेचने के लिए, या आपने चाय पत्ती, अदरक, दूध, coffee, pizza base, cheese, capsicum, onion, ये सारी चीजें रखी हुई हैं अपने गोदाम में, या आप खरीद रहे हो, डेली सुबह जा रहे हो, फ्रेश वेजिटेबल्स खरीद रहे हो, डेली जा रहे हो, दूध खरीद रहे हो, चाय पत्ती का स्टॉक आपके पास है, ये जो आपने खरीदा है इसको बोलोगे परचेज।
एसी खरीदने को परचेज नहीं बोलोगे, वो तो आपका एसेट है। जो आप व्यापार कर रहे हो उससे रिलेटेड चीज अगर आप खरीदते हो तो वो क्या है, आपका परचेज है। वो क्या है, आपने माल खरीदा है। The term purchases include both cash purchase and credit purchase. देखो, अगर आप एक माल खरीदोगे तो या तो आप कैश में खरीदोगे, कैश परचेज, या आप उधार पे खरीदोगे, क्रेडिट। क्रेडिट मतलब उधार। क्रेडिट पिछली लास्ट क्लास में बताया था मैंने, क्रेडिट का मतलब उधार, क्रेडिट परचेज। अब क्रेडिट परचेज का मतलब क्या होता है कि आपने माल तो खरीद लिया लेकिन अभी पेमेंट नहीं की। मैं सुबह जाता हूं और मंडी में जाकर मैं सब्जी मंडी में जाकर वेजिटेबल्स खरीद लेता हूं, किसी दूध के उससे मैं दस लीटर दूध खरीद के ले आता हूँ, कैश पैसे देकर आता हूँ, कोई टेंशन ही नहीं है। पैसा दिया, सामान लिया, तू अपने घर मैं अपने घर, कोई रिश्ता नहीं बना। लेकिन अगर मैं उधार माल खरीद के आऊंगा तो हमारे बीच में एक रिश्ता बन गया, क्योंकि हमें फिर मिलना है दोबारा, क्योंकि मुझे उसको पैसे वापसी करने पड़ेंगे। तो क्रेडिट परचेज से एक रिश्ता बन जाता है और उस रिश्तेदार को हम क्या बोलते हैं, क्रेडिटर। क्या बोलते हैं, Creditor. Creditor is the person to whom we have to pay the amount, क्योंकि हमने उससे उधार में माल खरीदा था। उधार में माल खरीदा था, ये ध्यान रखना। अगर आप किसी वेंडर से उधार में गुड्स खरीदते हो, माल खरीदते हो, तो वो आपका क्रेडिटर बन जाएगा। रेशमा, सलमा, मनदीप, राहुल, शोशेक, विजय, इन सबसे आपने उधार में माल खरीदा हुआ है। तो collectively they all are creditors of Chai Fi Cafe. Got it? Clear है? थम्स अप देते रहेंगे, आगे बढ़ेंगे। चलिए जी, फिर आता है सेल। उधार में खरीद वाले को, जिससे उधार में माल खरीदा उसको क्या बोलोगे, क्रेडिटर। ओके, आगे बढ़ रहे हैं। अगला क्या है, सेल। वो ये बेचना। आपने सेल वर्ड तो बहुत सुना होगा, ये वर्ड तो वैसे गर्ल्स को बहुत ज्यादा पसंद होता है, ठीक है ना, ठीक है। तो सेल वर्ड आपने देखा होगा, ऐप पर भी देखा होगा, अमेज़न में देखा होगा, हर जगह देखा होगा, आपने शोरूम्स में देखा होगा या दुकान पे देखा होगा। तो मान लो एक गारमेंट शॉप के ऊपर लिखा है सेल फिफ्टी परसेंट, नाइकी पे जाकर लिखा हुआ है सेल सेवेंटी परसेंट, लिखा होता है कि लिखा होता है? तो वहां पर जब आप फिफ्टी परसेंट की सेल जब चल रही होती है तो अंदर क्या बिका हुआ है? ऑब्वियस सी बात है भाई, गुड्स बिका हुआ है। आपने कभी भी किसी आलू वाले को ये नहीं कहा कि भैया रेड़ी कितने की दी, कभी भी नहीं बोला ना, क्योंकि वो बेचने के लिए है ही नहीं, गुड्स बेचे जाते हैं। रेड़ी तो बताया ना, करंट, वो क्या हमारा नॉन करंट असेट है, वो तो मैनु, वो तो प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए आप खरीदते हो कि ताकि हमारा बिजनेस स्मूथली चलता रहे। तो कहानी बच्चों यहाँ पर यह है कि अगर आप, ऑब्वियसली बात है, आपने रॉ मटेरियल जो खरीदा था, जो मैंने चाय पत्ती, अदरक, दूध ये सब खरीदा था, लेज, चिप्स, पेप्सी खरीदा, ऑब्वियसली बेचने के लिए खरीदा था। तो अगर मैं ये माल बेचूंगा इसको बोलेंगे सेल। <clears throat> मैं अपना एसी बेचूंगा नहीं, अगर बेचना पड़ रहा है, खराब हो गया, तो उसको सेल नहीं कहेंगे।
उसको गुड्स की सेल नहीं कहेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है sale mean sale of goods and services also, लेकिन अभी हम गुड्स की बात कर रहे हैं। The term sales include obviously बात है both cash sale and credit sale. Cash में माल बेचोगे तो दिक्कत ही नहीं है। आपकी दुकान पे कोई आया, भैया दो चाय दे दो, मैंने उससे बीस रुपए ली और दो दो चाय दे दी। एक बच्चा आया कहता कि दो कोल्ड कॉफ़ी दे दो, मैंने उसे तीन सौ रुपये ली और दो कोल्ड कॉफ़ी दे दी। अब क्रेडिट सेल भी तो हो सकती है। हमारे पास यहाँ पे कॉलेज के बहुत सारे बच्चे बैठे रहते हैं, सामने ही कॉलेज है, चाय फाय कैफे खोल रखा है और यहाँ बहुत सारे बच्चे यहाँ पर आते रहते हैं और कईयों से तो मेरी जान पहचान भी हो गई। वो आते भैया पैसे कल दूंगा, मैं कहा ठीक है, लेकिन मुझे नाम याद है उसका, उसका नाम है मुकेश। अब वो मेरा कौन बन गया? डेटर। कौन बन गया? डेटर। बी साइलेंट होता है, इसको पढ़ेंगे डेटर। अब डेटर कौन होता है? डेटर वो पर्सन होता है जिससे आपने पैसे लेने हैं। क्रेडिटर कौन था? जिसको पैसे देने हैं। हम हमेशा अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे, सामने वाले के पॉइंट ऑफ व्यू से कभी नहीं करेंगे, क्योंकि मैं अपने अकाउंट्स बना रहा हूं, उसके नहीं बना रहा हूं। तो मैं अगर अपने अकाउंट्स देख कर देखूं, छांट के देखूं, तो मुकेश नाम का एक बंदा होगा जिससे मैंने पैसे लेने हैं, तो वो मेरा क्या है? डेटर। अच्छा, पैसे क्यों लेने हैं? क्योंकि मैंने उसको उधार पे माल बेचा था। तो जब आप उधार पे माल बेचते हो तो वो सारे कलेक्टिवली जो पर्सनालिटीज होती हैं, दस बारह पंद्रह बीस लोग होते हैं, वो सारे के सारे आपके कौन होते हैं? डेटर। कौन होते हैं? डेटर। अच्छा, लेकिन अगर वो मुकेश पैसे लेकर भाग जाए तो, मान लो वो मेरी दुकान में आया, वो मेरे चाय फाय कैफे में आया और वो आया पंद्रह बीस दिन लगातार आया, उसने कोल्ड कॉफ़ी पी, एक सैंडविच लिया, टोटल बिल उसका बना दो हज़ार रुपये। कहते हैं भैया जी अभी वो घर वालों ने पैसे नहीं भेजे, मैं आपको कल दे दूंगा, आज एक और कॉफ़ी पिला दो। मैंने कहा कोई बात नहीं बेटा, तो कॉफ़ी पी लो, क्या दिक्कत है, मैंने कहा दे दिया। अरे तुम रोज ही तो आ रहे हो और कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं तुमने टाइमली पेमेंट की है पहले। यार कोई अनजान व्यक्ति को ना उधार नहीं देता और एक लिमिट का उधार देता है, और अगर अगर हम उसको उधार दे रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है वो पुराना कस्टमर होगा और हमने उसको देखा होगा, परखा होगा। और यार देखो सिंपल सी बात है सर, उधार देना बंद कर दोगे ना तो आपकी दुकान नहीं चलेगी। आपका किराने वाला जो नीचे है ना, आपके घर के नीचे, घर के आसपास, उसने पूछ लो कम से कम कम से कम दो सौ लोगों को उधार दिया होगा। आपका दूध वाला आपके घर में आता है, रोज दूध दे के जाता है, या आप नीचे से दूध लेकर आते हो, अंडे ब्रेड। जैसे मेरा घर के नीचे एक किराने वाला है, तो मैंने शायद पिछली वीडियो में बात बताई थी, तो मैं उसको ना डेली पेमेंट नहीं करता। अब यार डेली दो ढाई वो आ रहा है, किलो लीटर दूध आ रहा है, ठीक है, किलो तो नहीं होता, तो अब आ रहा है दूध, तो अब डेली खुले पैसे कौन लाए, ना उसके पास है ना मेरे पास है। फिर ब्रेड भी आ रही है, अंडे भी आ रहे हैं, और कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपके पास वो छोटे बच्चे भी हैं हमारे घर में, तो किसी को पॉपिंस खानी है, किसी को इलायची खानी है, कुछ भी खाना है। तो कहानी यहाँ पर यह है, तो छोटी छोटी चीज़ें आ रही है, क्योंकि बड़ा जो राशन है वो तो हम जाकर खरीद के ले आते हैं पूरे मंथ का, लेकिन छोटे छोटे जो प्रोडक्ट्स हैं जो डेली चाहिए हमको, अब भैया वो तो कौन उसको पैसे दे। तो मैंने उसको बोल दिया भाई तू लिख लिया कर, ये कॉपी बना ले, लिख लिया कर, महीने की तीस तारीख को, तीस इकतीस तारीख को तू मुझे व्हाट्सएप डाल दिया कर कि भैया जी इतना पैसा हो गया है, मैं तेरे को यूपीआई कर दूंगा, टेंशन ही खत्म, समझ रहे हो। तो वो अगर उधार देना बंद कर दे मेरे को तो उसकी दुकान चलनी बंद हो जाएगी, क्योंकि मैं कोई और दुकान ढूंढ लूंगा जो ऐसा करता होगा। तो अगर आपको सेल बढ़ानी है तो आपको उधार देना पड़ेगा, उधार तो आपको देना पड़ेगा, और हर कोई दे रहा है, ठीक है ना। तो मोस्टली लोग उधार देते हैं और देना भी चाहिए, और हाँ लेकिन लिमिट वाला। अगर मान लो मैं कहता हूँ कि भैया इस महीने तो पैसे नहीं हो पाए यार, बच्चों की ट्यूशन फीस नहीं आई, तो वो कहता है कि ठीक है भैया जी एक महीना वेट कर लेंगे, कोई बात नहीं, एक महीना और खा लो, इस महीने का बीस हो गया, अगले महीने का बीस हो जाएगा, चालीस इकट्ठा दे देना। मैं कहा बाबू जी ठीक है। अब चालीस हजार बन गया, तो अब मैं उसका देनदार हूं, यानी उसके पॉइंट ऑफ व्यू से मैं उसका कौन हूं, डेटर, और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं उसका कौन हूं, क्रेडिटर। छोड़ देते हैं, लेकिन लेकिन डेटर समझ में आ गया ना, डेटर वो पर्सनैलिटी है जिसको जिससे आपने पैसा लेना है। लेकिन अगर ये भाग गया तो, मुकेश अगर पंद्रह दिन का कोल्ड कॉफी और सैंडविच का पैसा दिए बिना भाग गया तो, तो ये गंदा डेटर। अब गाली तो लिखोगे नहीं अकाउंट्स में, अभी मदर सिस्टर की गाली तो लिखोगे नहीं, तो आप क्या लिखोगे, बैड डेट, गंदा डेटर। बैड डेटर को शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं बैड डेट, जो हमारे पैसे लेकर भाग गया। डेटर मेरा एसेट होता है, करंट असेट होता है, क्योंकि मुझे इससे पैसा लेना है और मैं चाहूंगा जल्द से जल्द दे दे, और जनरली तीन महीने के अंदर ये एनकैश हो भी जाता है। बैड डेट ये मेरा एक प्रकार का लॉस होता है, क्योंकि बंदा पैसा लेकर भाग गया। लेकिन कभी भूला भटका मान लो वो दोबारा आ जाए, एक छह महीने बाद, एक साल बाद कहता है बाबा जी भैया जी वो आपके पैसे पेंडिंग थे, ये ब्याज समेत भैया प्लीज, मेरे से गलती हो गई थी, मैं चला गया था बिन बताए, मेरे घर में ट्रेजिडी हो गई थी। जरूरी थोड़ा ना कि जो हर भागा हुआ बंदा है वो चोरी है, कुछ कुछ आ भी जाएंगे वापसी। मान लो टोटल मेरा बैड डेट, जैसे मैं बता दूं मेरा ओ एस आर अकेडमी है, और ओ एस आर अकेडमी में लास्ट ईयर की जो मैंने पढ़ाई थी पौने तीन लाख रुपए बैड डेट चल रहा है, ठीक है ना। अब बैड डेट चल रहा है मतलब बच्चे बच्चों की गलती नहीं होती, पेरेंट्स की होती है। तो वो पढ़ के गए, पैसे नहीं आए, मैंने कहा ठीक है जी, अब भाई मैं कितनों मैं फ़ोन कर लूँगा, मैसेज डाल दूंगा, घर तो नहीं जाऊंगा। अब पौने तीन लाख में से मान लो अगर इस साल कोई बच्चा भूला भटका आके तीस चालीस हजार मेरे को वापसी मिल भी जाता है, तो उसको बोलते हैं हम मना थोड़ा करूंगा, तो मैं क्या करूंगा, बैड डेट Bad debt recovered, bad debt recovered, तो वो पैसा मुझे रिकवर हो गया। ये फिर से मेरी क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। अभी मैं आपको पढ़ाऊंगा इनकम क्या होती है। ये चेन है बेटा पूरी। पहले तो आप किसी को उधार पे माल बेचोगे, वो बेचने वाला बंदा जिसको बेचा है वो राम मुकेश जो था उसका नाम हम क्या बोलेंगे, डेटर बोलेंगे। मुकेश इज डेटर। ऐसे मान लो 20 लोगों को उधार पे माल बेचा हुआ है, सारे मेरे कलेक्टिवली कौन है, डेटर से। डेटर पैसा दे दे तो बहुत बढ़िया, नहीं दे तो बैड डेटर, गंदा डेटर। और इन फ्यूचर अगर वो बैड डेटर के मान लो माता रानी सपने में आ जाती है, कहती है भैया क्या कर रहा है तू, और उसकी आत्मा जाग जाती है और पैसे दे जाता है, तो वो क्या है, बैड डेट रिकवर्ड। क्या है, बैड डेट रिकवर्ड। बात समझ में आ गई, क्लियर है। ये था परचेज और ये था सेल। खरीदना खर्चा होता है, सेल करने से आपकी इनकम आती है। परचेज मेरा एक एक्सपेंस होता है, बिजनेस के खर्चों में जोड़ा जाता है, और सेल मेरी इनकम क्रिएट करती है, जिसको आप रेवेन्यू बोलोगे आगे जाकर आज ही की क्लास के अंदर। फिर यहां पर आ गया परचेज रिटर्न और सेल्स रिटर्न। ये तो समझ गए होगे ना। अगर आपने माल कोई खरीदा और उसमें कोई डिफेक्ट निकला, खराब निकला, ज्यादा आ गया, कोई भी कारण था, और आपने माल उसको वापसी कर दिया, उसको बोलेंगे परचेज रिटर्न। परचेज रिटर्न का दूसरा नाम है रिटर्न आउटवर्ड। क्या है, रिटर्न आउटवर्ड। आपने जो रॉ मटेरियल खरीदा वो आपको पसंद नहीं आया, खराब था, क्वालिटी का नहीं था, सड़ा हुआ था, गला हुआ था, आपने वापसी कर दिया, परचेज रिटर्न या रिटर्न आउटवर्ड। ऐसे उल्टा आपने किसी को माल बेचा, आपने किसी को कोल्ड कॉफी बना के दी, उसमें दूध फटा हुआ था, वो बंदा वापसी दे जाएगा, क्या हो गया। चलो ये तो भाई जो ये वाले प्रोडक्ट हैं, जो ये वाले प्रोडक्ट हैं, ये तो हाथों हाथ वापसी आ जाते हैं। मान लो मैंने किसी को फर्नीचर दिया और मैंने कहा भैया 6 महीने की गारंटी है, कोई टेंशन नहीं है, उसके घर गया, एक साल बाद ही उस एक, एक हफ्ते बाद ही उसके अंदर, अ, कोई कीड़ा लग गया, आपकी वो सड़ गया, गल गया, लकड़ फूल गई, तो मुझे वो वापसी दे जाएगा, उसको बोलते हैं हम सेल्स रिटर्न। यानी इसका दूसरा नाम है रिटर्न इनवर्ड्स। क्या है बेटा, रिटर्न इनवर्ड्स। बात समझ में आ गई, क्लियर है। इन सारी टर्म्स को याद रखना है आपको बहुत अच्छे से। फिर आगे बढ़ते हैं बेटा, अगला टर्म डेटर समझा चुका हूं मैं आपको, फिर बैड डेट समझा चुका हूं बेटा मैं आपको, क्रेडिटर समझा चुका हूं मैं आपको, ठीक है ना। मैंने कहा ना एक शब्द की सीरीज थी जो मैंने आपको बातों बातों में इतने सारी टर्म्स आपको समझा दी। मैंने आपको परचेज समझा दिया, परचेज रिटर्न समझा दिया, क्रेडिटर समझा दिया, sales, sales return, bad debt, debtor और बैड डेट रिकवर्ड, ये 9 शब्द इस सीरीज में चला दिए। टेक अ हॉल्ट, वीडियो को पॉज कर लो, टी एस गरेवाल खोलो, टी एस गरेवाल, डी के गोयल, वासन, जो भी किताब है आपके पास आप उसे खोलो और इन सारी टर्म्स को एक बारी रीड आउट कर लो। और ऐसा कोई शब्द जो आपको समझ में ना आया, वर्ड डेटर समझ में आ गया लेकिन डेटर की एक्सप्लेनेशन में कोई ऐसा शब्द था जो आपको समझ में नहीं आया, तो आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना है। अभी एक लेक्चर और है, जितने भी ऐसे शब्द होंगे जो आपको समझ में नहीं आए होंगे वो आप बता देना। I will make a list and I will explain it, कि ताकि वो समझ में आना बड़ा जरूरी है। गॉट इट? चलिए अब बात करते हैं कुछ अलग की। यह है बेटा रिसिप्ट। अब रिसिप्ट का मतलब तो समझ में आ, आ ही गया होगा आपको। अब ये वो रिसिप्ट नहीं है जो आपको वो फाड़ कर देते हैं। रिसिप्ट का मतलब है पैसा मिलना। आप हमेशा अपने पॉइंट ऑफ व्यू सोचोगे, यानी मैंने पिछली क्लास में बताया था कि हम लोग हमेशा चाय फाई कैफे के पॉइंट ऑफ व्यू से, से सोचेंगे। तो receipt are the categorised into revenue receipt and capital receipt. Receipt का मतलब सिर्फ क्या होता है? पैसा मिलना, पैसा मिलना। अब पैसा जो मिल रहा है वो जरूरी थोड़ना है कि मेरा ही होगा, उस पे हक मेरा ही होगा, समझ रहे हो? अब कहानी यहाँ पर यह है प्यारे बच्चों कि एक बिजनेस को दो प्रकार से पैसा मिल सकता है, है मेरा भी हो सकता है और मेरा नहीं भी हो सकता। तो दो प्रकार से पैसा मिल सकता है, एक बोल रखा है रेवेन्यू रिसिप्ट, एक होता है कैपिटल रिसिप्ट। समझना, पहले मैं ओएसआर का एग्जांपल या science and fun का लेता हूं और उसके बाद चाय फाई कैफे पर आता हूं। मेरी सबसे ज्यादा जो मेरी इनकम है, इनकम समझते हो, जो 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 मुझे सबसे ज्यादा पैसा आता है वो ऑब्वियस सी बात है वो ओएसआर और science and fun से आता है। मानते हो? जो ओएसआर में ऑफलाइन वाले बच्चे हैं, science and fun में जो ऑनलाइन वाले बच्चे हैं, जिनको मैं सर्विसेज दे रहा हूँ, जो मुझे डेली उनको पढ़ाना है और वो मुझे पैसा देते हैं, ये है मेरा रेवेन्यू रिसिप्ट। समझना, मान लेते हैं कि मैंने एक कोर्स बेचा और उस कोर्स की फीस थी दो हज़ार रुपया। अब जैसे हमारे ऑनलाइन के अंदर ये जो पूरी की पूरी इलेवेंथ में जिसमें चारों पांचों सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे हैं, उसकी फीस है दो हज़ार रुपये पूरे साल की मात्र। तो मैंने राम नाम के बंदे से या आपसे मैंने दो हज़ार रुपये ले लिए और आपको पढ़ाने का वादा कर दिया और मैं पढ़ा रहा हूँ। आप कह रहे हो मैंने नहीं पढ़ना, क्या मुझे पैसे वापसी करने? आंसर इज नो। मैं कहता हूं कि मैं नहीं पढ़ाऊंगा तो शायद मुझे वापसी करने, लेकिन यहाँ पर केस अलग है, यहाँ केस अलग है, आप पढ़ ही नहीं रहे हो। जैसे हमने मोबाइल में आ, या टीवी के अंदर डिश का रिचार्ज कर लिया और टीवी नहीं देख रहे, तो उसमें एयरटेल कंपनी की क्या गलती भाई? मैंने आपको कोर्स दे दिया और आप उस कोर्स को देख ही नहीं रहे हो, तो मेरी क्या गलती? देखो ऑफलाइन में होते तो दो, दो चार चांटे मार के मैं पढ़ा देता, लेकिन अगर आप ऑनलाइन में हो, या सिंपल सी बात है यार, आपने एक जैसे एक पेयर ऑफ शूज खरीदा, अब एक पेयर ऑफ शूज खरीदा और आपके आपने खरीदा हुआ दो सालों से, आप पहन ही नहीं रहे, उसमें नाइकी कंपनी का क्या रोल, आपने तो बेच दिया।
समझ रहे हो? तो जो पैसा मैं आपसे कलेक्ट कर रहा हूँ या ऑफलाइन स्टूडेंट से कलेक्ट कर रहा हूँ या जो चाय फाई कंपनी चाय कॉफी पिज्जा बर्गर बेच के पैसा रिसीव कर रही है, वो उसका रेवेन्यू रिसिप्ट है, क्योंकि वो उसको किसी को वापसी नहीं करना, वो डेली के कामकाज से आता है। Amount received from the sale of goods and services या दोनों, it is the amount received in the normal course of business, जो डेली काम करके आपको मिलेगा। अगेंस्ट सेल ऑफ गुड्स, ये तो मिलेगा ही मिलेगा, रेंडरिंग सर्विसेज पहला, ठीक है जी। क्या उशांक की इनकम यही है कि बच्चों को पढ़ाएगा तो पैसा आएगा? नहीं। अब उशांक ने जब बच्चों को पढ़ाया तो पैसा आ गया, ज्यादा आ गया, लेकिन घर के अंदर लगना है कम, जरूरतें कम है। उशांक तो आज भी स्पार्क्स के छह सौ रुपए के ही शूज पहनता है, नहीं चाहिए उसको नाइकी के, चाहे बैंक बैलेंस कितना भी अच्छा हो। तो अब उशांक क्या कर रहा है, अब चाय फाई कैफे क्या कर रहा है, अब ओएसआर अकेडमी क्या कर रहा है, जो सफिशिएंट एक्स्ट्रा फंड है वो लोगों को ब्याज पे दे रहा है, इन्वेस्ट कर दिया, शेयर में डाल दिया, मकान खरीद लिया, फ्लैट खरीद के किराए पे चढ़ा दिया, शेयर्स खरीद लिए, समझ रहे हो? तो इससे भी तो मुझे इनकम आएगी, जैसे इंटरेस्ट मेरे को आएगा, क्या वो ब्याज मुझे वापसी करना है? नहीं। इन्वेस्टमेंट कर दी मैंने बिजनेस रिसोर्स में, जैसे फिक्स डिपॉजिट कर दिया कहीं, एफडी कर दी गई, तो वहां से ब्याज आएगा। मैंने कोई मकान खरीद के किराए पे चढ़ा दिया, फ्लैट से मुझे किराया आता है, तो वो भी क्या हो गया बेटा, मेरी रेवेन्यू इनकम हो गई। यानी ऐसे इनकम जिससे मेरी कोई लाइबिलिटी पैदा नहीं हो रही, मुझे पैसा वापसी नहीं करना, और ना ही मेरा कोई नॉन करंट असेट बिक गया, मैंने कोई अपना कोई बड़ा एसेट बेचा भी नहीं है, मैंने तो अपना बस काम किया है, गुड्स बेचा है, दूध वाला दूध बेचता है, पैसे लेता है, रेवेन्यू रिसिप्ट। जो पैसा गल्ले में जाएगा ना वो रेवेन्यू रिसिप्ट है, जो मेरी इनकम का पार्ट होगा। लेकिन इसका एक अपोजिट भी होता है, एक होता है कैपिटल रिसिप्ट, वो एक मोटा अमाउंट, बात मोटा और छोटे की नहीं है, ऐसा अमाउंट जो या तो आपको वापसी करना हो, बैंक से लोन ले लेना, चाय फाई कंपनी ने लोन लिया था अपने पापा से डेढ़ करोड़ रुपए का, याद होगा, नहीं देखा तो जाकर देखो, फिर कहूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कहानी वहीं से शुरू हो रखी है। फंडिंग उठा ले, चलो फंडिंग अलग चीज हो गई, फंडिंग को हम बीच में लेकर नहीं आएंगे। अगर हम लोन ले लेते हैं बैंक से, मामा से, ताऊ से, पापा से, बिजनेस करने के लिए, तो जो लोन का अमाउंट है वो पैसा तो आया आपके पास, डेढ़ करोड़ तो आ गया, लेकिन अब वो वापसी भी तो करना है, तो उस रिसिप्ट को बोलोगे आप कैपिटल रिसिप्ट। क्या बोलोगे? कैपिटल रिसिप्ट। या दूसरा पहलू ये कि मैंने अपना एसी बेच दिया, मैंने अपना स्मार्ट बोर्ड बेच दिया, अब इससे क्या हो गया बेटा, मेरा एक नॉन करंट असेट चला गया, तो भी मेरा पैसा आएगा।
ये पैसा मैंने कमाया नहीं है, कोई सामान बेचकर। सामान मतलब गुड्स नहीं है ये मेरा। मेरा मेरा गुड्स तो क्या है जो मैं कोर्सेज बनाकर बेच रहा हूँ, मेरा गुड्स तो क्या है मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, लेकिन ये तो मेरा गुड्स नहीं है ना, ये खराब हो गया था, आउटडेटेड हो गया था, आउट ऑफ फैशन हो गया था, या अब इससे एडवांस वर्जन आ गया था, कुछ भी कह लो, मैंने इसको बेच दिया और मुझे एक लाख रुपए मिल गया। ये जो रिसिप्ट मिली है ये होती है capital receipt. Got it? Revenue और कैपिटल समझ में आ गया। कैपिटल रिसिप्ट से जनरली आपकी चीज बनती है, जैसे फॉर एग्जांपल समझ रहे हो ना, तो यहाँ पर आपकी कोई चीज चली जाती है, कैपिटल रिसिप्ट से आपकी कोई चीज चली जाएगी, और, और रेवेन्यू रिसिप्ट से सिर्फ गुड्स जाएगा और वो पैसा जो आएगा आपको वापसी नहीं करना। जितने भी ओएसआर के बच्चों ने या science and fun ने मुझे पैसा दिया, मुझे किसी को वापसी नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि मैंने उनको पढ़ा रहा हूँ, मैं, मैं तो उनको सर्विसेज दे रहा हूँ या मैं उनको माल बेच चुका हूँ, समझ रहे हो। लेकिन कैपिटल रिसिप्ट समझ में आ गया ना, या तो बैंक से लोन ले लिया मुझे वापसी करना पड़ेगा, या मैंने अपना कोई एसेट बेच दिया, जमीन बेच दी, जायदाद बेच दी, बाइक बेच दी, ऑफिस का, ऑफिस की कोई कॉफी मशीन बेच दी, फर्नीचर बेच दिया, एसी बेच दिया, वहां से जो पैसा है उसको बोलते हैं हम कैपिटल रिसिप्ट। ये एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है, दे आइदर इंक्रीज लाइबिलिटी, या तो मेरी यानी उधारी पैदा कर देंगे, या मेरा कोई असेट रिड्यूस कर देंगे, या मेरा कोई एसेट रिड्यूस कर देंगे। बात समझ में आ गई? चलें आगे, बहुत बढ़िया, वेरी इंपॉर्टेंट, ढंग से पढ़ना प्यारे बच्चों। फिर आता है एक्सपेंडिचर, इसी का उल्टा, एक तो होता है मिलना, एक होता है खर्च भी तो करूंगा। अरे क्या मैं खर्चा नहीं कर रहा हूं? बहुत खर्चा कर रहा हूं। देखो अब खर्चे तीन प्रकार के हैं, एक है कैपिटल एक्सपेंडिचर, एक है रेवेन्यू, इस पे बाद में आते हैं। देखो खर्चा समझ में आ गया ना, बिजनेस करने के लिए आपको खर्चा तो करना पड़ेगा, लेकिन कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं। अब जैसे स्मार्ट बोर्ड खरीदना था, हम पिछले साल भी इसको इस्तेमाल कर रहे थे, हम इस साल भी इसी को इस्तेमाल कर रहे हैं, और आने वाले मुझे ऐसा लगता है कि पांच साल हम, चार साल हम इसी को इस्तेमाल करेंगे। ये जो कैमरा है ये पिछले दो साल से यहीं पड़ा हुआ है बेचारा। ये जो कंप्यूटर है, जो ये पूरा सिस्टम लगा हुआ है, ये भी यहाँ पर दो साल से है, समझ रहे हो। जो एसी है वो भी यहाँ पर दो साल से है। ये जो कमरा है, ये जो लैंड एंड बिल्डिंग है, ये भी यहाँ पर दो चार सालों से है। तो ऐसे एक्सपेंडिचर जिससे आपकी कोई चीज बन जाए, जैसे परचेज, कुछ भी आप खरीद रहे हो, आप क्या खरीदना, परचेज नहीं, परचेज ऑफ गुड्स नहीं, रॉ मटेरियल नहीं, परचेज ऑफ जैसे non current assets, non current assets. बचपन में ना मेरी को जब पॉकेट मनी मिलती थी ना मेरे बर्थडे पर, मतलब वैसे पॉकेट मनी मिलती थी रोज के पाँच रुपये, लेकिन जब हम बड़े हुए, मतलब बड़े क्या हुए, जब मेरा बर्थडे आता था तो बर्थडे वाले दिन मेरी नानी जी मेरे को पैसे दे, मतलब मेरे को मेरी नानी ने ही पाला है, मेरे को पॉकेट मनी जो डेली पाँच रुपये होती वो भी मेरी नानी जी ही देती थी। मैं नानी जी के घर में ही रहता था।
तो अब नानी जी मेरे को पाँच रुपये पर डे देती थी और आई करेक्ट दो रुपये पर डे एंड शुक्रवार वाले दिन पाँच रुपये। शुक्रवार क्यों? क्योंकि हमारे घर के बाहर फ्राइडे मार्केट लगती थी तो हम वो छोले भटूरे खाते थे, मैं और आशू सर, ठीक है। लंबी स्टोरी बाद में बताऊंगा। लेकिन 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 बर्थडे पर ना मेरी नानी कहती थी कि ये देख बेटा, ये ये है पाँच सौ रुपये या दो सौ रुपये या तीन सौ रुपये, ये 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 पड़े हैं तेरे हैं, या तो तू इसको जा, फॉर एग्जांपल आज के एग्जांपल देता हूँ, आज के टाइम के एग्जांपल देता हूँ, जा मैकडी में बर्गर खा, दोस्तों को खिला और आ जा, ये ऐसा कर, ये तीन सौ रुपये पकड़ और एक घड़ी खरीद ले। अब देखो दोनों खर्चे हैं, लेकिन एक है कैपिटल एक्सपेंडिचर, तीन सौ रुपये दिया, तीन हजार रुपये दिया, तीन लाख रुपए दिया। मैं ये तो नहीं कहूंगा ना यार मैं आज डेढ़ करोड़ रुपए का घर खरीद लाया, कितना खर्चा हो गया। अबे भाई तू घर खरीद के लाया है, वो घर जो है तेरा बीस साल चलने वाला है, पच्चीस साल चलेगा। तुमने अपने घर का फ्रिज कितनी बारी चेंज होते हुए देखा, कमेंट सेक्शन में बताना। मैंने इतना बड़ा हो गया, लौटा हो गया, पैंतीस साल चौंतीस साल मेरी उम्र है, और मैंने अपने पूरे घर का फ्रिज मतलब बचपन से लेकर आज तक मैंने सिर्फ दो या तीन बारी चेंज होते हुए देखा है। पहले छोटा होता था कैलकुलेटर, फिर डबल डोर आया, अब वो अलमारी वाला आया, क्योंकि हम अच्छा कमाने लग गए तो हमने वो खरीद लिया, समझ रहे हो। तो कोई शो ऑफ नहीं कर रहा, बट कहानी यहाँ पर यह है कि सिर्फ तीन ही बारी देखा है, और वो पिछले छह सालों से वही वही फ्रिज मेरे घर में पड़ा हुआ है, और मुझे ऐसा लगता है आने वाले दस साल पंद्रह साल वही रहेगा। मेरी बेटी ने तो सिर्फ दो फ्रिज चेंज होते हुए देखे हैं, एक ही बारी चेंज होते हुए देखा है, और वो उसकी उम्र नौ साल हो गई है। तो हम ऐसे खर्चे, ये खर्चा थोड़ा ना है, ये तो मेरा एक एसेट बना रहा है। तो purchase of non current asset, और मान लो मेरे पास बहुत ज्यादा पैसा आ जाए और मैं अपना लोन चुका दूं, मान लो मान लो मान लो मान लो चाय फाय कैफे खोला था, पापा से डेढ़ करोड़ रुपए लिए थे, आज आप पचास लाख रुपए दे आते हो पापा को, पापा ये मैंने कमा लिया है, ये लो अपने पचास लाख रुपए, एक करोड़ बैलेंस है। तो जो पचास लाख आप देकर आए वो भी एक खर्चा है, लेकिन वो कौन सा खर्चा है? उस, उसने आपकी लायबिलिटी कम कर दी, उसने आपके कंधों से बोझ उतार दिया, तो वो क्या है? और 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 रीपेमेंट रीपेमेंट ऑफ लोन। आप कोई लोन चुट्टा करके आ जाते हो या कम करके आ जाते हो, उसको बोलते हो आप कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये या तो आपका कोई एसेट बना देगा या आपकी कोई लायबिलिटी कम कर देगा, ठीक है जी। मतलब एक इंपॉर्टेंट, रोज नहीं होता, आप रोज मकान नहीं खरीद रहे हो, आप रोज फ्रिज नहीं खरीद रहे हो, आप रोज एसी नहीं खरीद रहे हो, आप रोज लोन की रीपेमेंट नहीं कर रहे हो, ईएमआई छोड़ दो, लोन रीपे करना, ठीक है ना। फिर होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर यानी ये करना बड़ा जरूरी है, लेकिन इससे ना कोई खास फायदा नहीं होगा, आपका कोई एसेट नहीं बनेगा, ना तो कोई एसेट बनेगा ना कोई लाइबिलिटी कम होगी। जैसे सैलरी देना, अगर मैं किसी एम्प्लॉय को सैलरी दूंगा तो वो अपना दिमाग या जो अपना शारीरिक लेबर है वो एक महीने के लिए मुझे किराए पर देगा। ऐसी तो हो रहा है, आप अपने एम्प्लॉय को पैसे देते हो, पच्चीस हजार पकड़ भाई, बैठ जा कंप्यूटर के आगे, ये सारा काम कर दियो, वो एक महीना काम करेगा। आपने अपने फ्लैट का या अपने ऑफिस का किराया दिया, एक महीने तक आपको वहां काम करने देगा। बिजली का बिल, वाईफाई, फोन, पानी का खर्चा, खाने पीने का खर्चा, चाय पानी जो ऑफिस में आती है, स्टेशनरी जो आती है, रेड़े का खर्चा, ट्रक टेम्पू का खर्चा, लाने आने का खर्चा, ये सारे बहुत जरूरी हैं क्योंकि इसके बिना तो बिजनेस चलेगा ही नहीं। चाय फाय कैफे में से वाईफाई का बिल ही हटा दो तो क्या ही चलेगा, समझ रहे हो? ये सारा क्या है बेटा मेरा एक्सपेंडिचर, कौन सा रेवेन्यू। जैसे एक चाय बनाने के लिए जो चाय लगेगी, जो चाय पत्ती लगेगी, अदरक लगेगी, गैस लगेगी, सारा मेरा कौन सा एक्सपेंडिचर है बेटा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ये पैसा कमा कर देगा, ये भी पैसा कमा के देगा, लेकिन आने वाले कई सालों तक कमा कर देगा। अब एक बार स्मार्ट बोर्ड खरीद लिया तो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर, इसको चलाने के लिए जो बिजली चाहिए वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। इसके बिना भी तो ये क्लास नहीं हो पाएगी ना, वाईफाई के बिना भी तो क्लास नहीं हो पाएगी ना भाई। इसको लाके टांग दो, बिजली ना हो क्या करूंगा, या इसको लाके टांग दो बिजली भी हो वाईफाई ना हो तो भी मेरे किसी काम का नहीं है जी। सही सही बता रहा हूँ, इस कमरे में अगर वाईफाई ना हो ना तो मेरा ये कमरा वेस्ट है, क्योंकि मैं वीडियो रिकॉर्ड कर लूंगा लेकिन मैं तुमको पहुंचाऊंगा कैसे, समझ रहे हो? तो ये आ गया बेटा मेरा रेवेन्यू, सैलरी देना, दिहाड़ी देना, वेजेस, इलेक्ट्रिक बिल हो गया, वाईफाई का खर्चा हो गया, उसके अंदर कैरिएज रेड़े का खर्चा हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा, बहुत सारे खर्चे अभी हम पढ़ेंगे। फिर होता है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ये वो खर्चा होता है जिससे आपका कोई असेट भी नहीं बन रहा, ना ही कोई लायबिलिटी कम हो रही है, लेकिन ये एक ऐसा खर्चा है जो आप एक बार ही करते हो, इसका लुत्फ, इसका एंजॉयमेंट आपको सालों साल मिलेगा, आने वाले कम से कम पांच सात साल तो मिलेगा। कैपिटल एक्सपेंडिचर का काफी लंबे समय तक मिलता है और ये आपके साथ भी रहता है। ये वाला आपको लुत्फ, कोई एसेट नहीं बना रहा, कोई आपकी चीज नहीं बन रही, गाड़ी नहीं आ रही आपके घर, आपके घर नया घर, नया घर नहीं आ रहा, नया एसी नहीं आ रहा, नया फ्रिज नहीं आ रहा, नया कैमरा नहीं आ रहा, नई कॉफी मशीन नहीं आ रही, नया फर्नीचर नहीं आ रहा, लेकिन ये खर्चा आपको लुत्फ देगा। इसमें एकमात्र एग्जाम्पल बड़ा फेमस है, वो है ह्यूज एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर। बहुत अच्छे लेवल का अगर आपने एक्सपेंडिचर किया है, चाय फाय कैफे को प्रमोट करने के लिए स्टार्टिंग में मैंने बीस लाख रुपए खर्च कर दिए थे।
ओएसआर अकेडमी भी स्टार्टिंग के अंदर बहुत ऐड करता था, science and fun ने कभी नहीं की अभी फिलहाल, लेकिन ओ आपने देखा हमारी कहीं पेड ऐड नहीं चलती, जैसे बाकियों की चलती है हमारी नहीं चलती फिलहाल। मैं वो गलत नहीं है, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन हम अभी नहीं चला रहे, हमें लगता है अभी हमें ज़रूरत नहीं है, और हो सकता है क्या पता हम अगले हफ्ते, अगले महीने, अगले साल ये शुरू कर दें। लेकिन मैं अपने ओ एस आर अकेडमी का एक्सपीरियंस बताऊँ तो स्टार्टिंग के अंदर मैंने लाखों रुपए खर्च किए हैं एडवर्टीजमेंट के लिए, क्योंकि बताना पड़ता है ना, जब तक दिखेगा नहीं तब तक बिकेगा नहीं। तो बच्चों को दिखाया, स्कूल के बाहर जाके प्रमोशन की, केबल चैनल, तब केबल चलते थे तो केबल पे भी ऐड डाली, अखबारों में ऐड दी, इश्तेहार पैम्पलेट लगवाए, होर्डिंग्स लगवाए, तो वहाँ से बच्चा आना शुरू हुआ। अब, अब मतलब अब नहीं करते। तो मुझे ऐसा लगता है कि वो जो मैंने लाखों रुपए खर्चे थे वो आज तक मुझे बेनिफिट दे रहा है, क्योंकि एक बारी, चलो मैं कह रहा हूँ इतनी ज़्यादा लाइफ तो नहीं है, पर 16 साल पहले की हुई ऐड आज तक बेनिफिट नहीं, लेकिन अगर एक इश्तेहार मैंने छाप दिया तो मुझे ऐसा लगता है कि वो कई सालों तक आपको मदद देता है। ठीक है जी, ह्यूज एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर, वो एक बारी ऐड जब चली जाती है तो वो उसका बेनिफिट आपको आने वाले कई सालों तक मिलेगा। या इसको, इसके अंदर एक और एग्जांपल है R and D expenditure. R and D, जैसे वो कोरोना के टाइम पर लोग सारे के सारी कंपनियां, फार्मास्यूटिकल कंपनियां आर एन डी में लग गई थी, इसकी दवाई बनाओ, वैक्सीन बनाओ, वैक्सीन बनाओ, और जिसने बना दी जितना खर्चा था उसका सेट बन गया भाई उसके तो भैया। तो वो क्या है, और जिसका नहीं भी बना तो भी वो आर एन डी एक्सपेंडिचर तो था, कहीं ना कहीं उसको आगे जाकर हेल्प करेगा। ठीक है ना। तो ये वाला एक अलग किस्म का है, लेकिन ये दोनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। बात समझ में आ गई? These two are very important. आगे बढ़े, चलिए फिर बात आती है बेटा एक्सपेंसेस की। बात वही है जो आप खर्चे वर्चे करते हो, ये एक्सपेंस हो गया कौन सा है, यानी यहाँ पर अब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को एक्सप्लेन किया जा रहा है। ये दो प्रकार का होता है, एक होता है प्रीपेड, एक होता है आउटस्टैंडिंग। प्रीपेड यानी आपने पहले ही पे कर दिया, नॉर्मल, कोई एक्सप्लेन नहीं करूंगा, समय आने से आपने पहले ही पे कर दिया। आपके पास कोई एम्प्लॉय आया, कहता भैया मेरे को ना मार्च की सैलरी दे दो, मैंने कहा ले लो, आपकी बनती है। कह रहा भैया बहन की शादी है, तीन महीने का एडवांस मिलेगा क्या? और तो अप्रैल मई जून, मैंने कहा ले भाई तेरी बहन हमारी बहन, एडवांस दे दिया मैंने उसको। तो वो क्या है, prepaid expenditure, prepaid salary, prepaid rent, prepaid interest, prepaid electricity bill, तो ये सारा होता है प्रीपेड। ठीक है जी, ये अगले साल का आपने इस साल ही दे दिया। आपको पता है ना, साल एक अप्रैल से शुरू होता है और इकतीस मार्च, कॉमर्स वालों का साल यही है भैया। तो आपने 2023 और ये था 2022, अगले साल का ये 22-23 था, आपने 23-24 का खर्चा 22-23 में ही कर दिया, तो वो क्या है, प्रीपेड। एक है आउटस्टैंडिंग, 23-24 आ गया, मार्च की सैलरी अभी तक नहीं दी, अभी कौन सा साल चल रहा है, ये चल रहा है 23-24। पिछले साल का फरवरी और मार्च का इलेक्ट्रिसिटी बिल पेंडिंग है मान लो, या सैलरी पेंडिंग है, तो मेरा क्या है, आउटस्टैंडिंग।
तो इस साल आपने अगले साल का पे कर दिया, वो हो गया आपका क्या, प्रीपेड, और पिछले साल का अभी तक पे नहीं किया हुआ वो है आउटस्टैंडिंग। ये है बेटा मेरा एसेट और ये है मेरे सर पर बोझ यानी लायबिलिटी। गॉट इट, क्लियर है? फिर आता है last topic which is revenue and income. Revenue बताया ना, जो पैसा आपको मिलेगा माल बेचकर। इनकम क्या है, देखो आपने पैसा आ गया, अब मेरे पास ओएसआर से सारे बच्चों से पैसा आ गया, रेवेन्यू, ठीक, मुझे ब्याज भी आया और मुझे किराया भी आया, तो मेरे पास टोटलिटी के अंदर, मेरे पास टोटलिटी के अंदर दो करोड़ रुपए इकट्ठे हो गए। माइनस मैंने सवा करोड़ रुपए खर्चा किया आपके ऊपर, सैलरी दी, मैंने बिजली का बिल भरा, मैंने किराया भरा, मैंने पानी का खर्चा, फोटो स्टेट, स्टेशनरी, ये सब कुछ खर्चा किया, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर किया, तो जो बच जाएगा वो मेरी इनकम है पचहत्तर लाख रुपया। इनकम का formula revenue minus expenditure. Clear है बच्चों? ठीक है जी। तो आज इतने सारे शब्द मैंने आपको और पढ़ाए। नेक्स्ट क्लास सून, ठीक है ना। तब तक आप पहला लेक्चर दोबारा से, मुझे पता है गैप आ गया, और गैप क्यों आया ये हमने एक लाइव लेक्चर के अंदर आके बताया था, कुछ इश्यूज थे जो हम वाईटी पर नहीं आ पा रहे थे, और अब रेगुलर पूरा टाइम टेबल के साथ आप देखो, पूरे टाइम टेबल के साथ आपको चीज़ें मिल रही हैं और मिलेंगी, तो आप कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं जुड़े रहो। पहला लेक्चर देखो चाय फाय कैफे वाला, फिर ये वाला लेक्चर, और फिर अगला लेक्चर, चैप्टर खत्म, उसके बाद हम बादशाह आदमी हैं, हम कुछ भी करेंगे। तो मिलूंगा आपसे lecture number three of basic terms में बहुत जल्द। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.